दोस्तों, स्वागत है आपका इतिहास और तथ्य हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको नई वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UGC NET जून 2005 का क्वेश्चन पेपर। पिछले कल हमने 2004 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में 50 क्वेश्चन है। फर्स्ट जो है इसमें पैसेज पूछा गया है। पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन अब आपको नहीं आता, लेकिन 2005 के अंदर एक पैसेज आता था, इतिहास से ही संबंधित ये पैसेज है, जिसमें जिसमें से पांच प्रश्न आपको करने पड़ते थे, जैसा फर्स्ट पेपर में आपको आता है। तो इसमें ये क्वेश्चन करने की आपको ज़रूरत नहीं है, इसमें बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पूछे गए हैं। हम क्वेश्चन नंबर छः से शुरू करेंगे क्योंकि ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। ये वाले जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स से हम शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। किस हड़प्पा स्थल से हल चलाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? हल चलाने के जो साक्ष्य है वो प्राप्त हुए हैं कालीबंगा से। कौन सा वैदिक काल से संबंधित नहीं था? वैदिक काल से जो संबंधित नहीं है। सभा भी वैदिक काल से संबंधित है, स्मृति और विदथ, लेकिन धर्मासन वैदिक काल से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, सयादबाद की परिकल्पना किससे संबंधित है? जो सयादबाद है ये Jain dharm से संबंधित है। निम्नलिखित अभिलेखों में किसने एक ग्रीक नागरिक द्वारा गरुड़ स्तंभ स्थापित करने का उल्लेख है? गरुड़ जो स्तंभ है वो बेसनगर के अभिलेख से हमें मिलता है। गुप्त सम्राटों ने कई राजवंशों से वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। कूट के अनुसार उत्तर दीजिए। गुप्तों के जो वैवाहिक संबंध थे वाकाटक और शक से संबंधित थे। तो इसका ऑप्शन जो बी है राइट होगा, शक एंड वाकाटक शासक। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है कि निम्नलिखित में से किसने प्रथम आर्थिक तथा शासन संबंधी उन्मुक्ति बौद्ध भिक्षुकों की को प्रदान की? ये की थी गौतमी पुत्र शतकर्णी ने। किसने प्रदान की थी? गौतमी पुत्र शतकर्णी ने। नेक्स्ट है, ट्वेल्व, कुषाण के लिए निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? रजत मुद्राओं का आधिकारिक चलन गलत है। गांधार कला शैली का विकास यह सही है। कुषाण काल में गांधार कला शैली का विकास हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें बुक्स दी है। हर्ष ने लिखी है प्रियदर्शिका, विज्ञानेश्वर मिताक्षरा, भोज ने लिखी है सम्रांगण सूत्राधार और बाण ने लिखी है हर्ष चरित्र। बाण भट्ट की क्या है? हर्ष चरित्र है। नेक्स्ट है फोर्टीन, इसमें निवर्तन, निवर्तन होता है पथ कर। किसको बोलते हैं? पथ कर को। कर मीन्स टैक्स। शुल्क जो है वो भूस्वराज से संबंधित है और गंधान जो है ये है स्वर्ण मुद्रा। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हिंद रोमन व्यापारिक संबंध तीसरी चौथी शताब्दी में पतनमुख हुआ था। बिल्कुल सही है। समाज में ब्राह्मणों के प्रभुत्व से सामाजिक यात्रा पर प्रतिबंध लगाए, ये भी सही है, दोनों सही है। नेक्स्ट है question number sixteen. Question number sixteen हम शुरू करेंगे। जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार क्या बोल रहा है? जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार किस सुल्तान के शासनकाल में अमीर सवेदा दिल्ली के बड़े व्यापारियों और ऋणदाताओं को भारी कर्जदार रहते थे? ऋण दे, जो ऋणदाता थे उनके भारी कर्जदार रहते थे। किसके शासनकाल में ऐसा होता था? गयासुद्दीन तुगलक के शासनकाल में ऐसा होता था। नेक्स्ट है ऑप्शन, ये बोल रहा है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से उत्तर का चयन कीजिए। अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। अलाउद्दीन जो खिलजी था उसने उस प्रथा को जारी रखा जिसे अगले समय की कनकूद के नाम से जाना जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में गयासुद्दीन जो तुगलक था उसने खूत और मुकद्दम को रियायतें प्रदान की। खूत और जो मुकद्दम होते थे उनके लिए क्या है, रियायतें इसने प्रदान की थी। और मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में जो दवाब में कर वृद्धि की गई थी, कृषि कर को बढ़ाने की नीति ने किसानों को विद्रोह जो है, विद्रोह पैदा हो गया था। और फिरोज शाह तुगलक है, इसने अपने पूर्व शासक जो थे उसके द्वारा लगाए गए करों को इसने एबोलिश किया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, तुग मोहम्मद तुगलक प्रथम सुल्तान था जिसने अजमेर में जो स्थित मोइनुद्दीन चिश्ती की मकबरा के लिए उसने यात्रा की थी, दरगाह पर जियारत की थी। ये बिल्कुल सही है। उसका सयादबाद से अटूट विश्वास था, रहस्यवाद में उसका अटूट विश्वास था, सयादबाद नहीं रहस्यवाद में। दोनों सही है, लेकिन जो आर है ए की व्याख्या नहीं करता है, तो ऑप्शन हम बी, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है थर्टीन, ग्रामीण समाज के सोपानिक ढांचे के चरित्र चित्रित करने के उद्देश्य से निम्नलिखित को ऊपर से नीचे के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खूत और मुकद्दम बोलते हैं जमींदार को, और जो बलहार होता है वो होता है साधारण किसान होता है। ये साधारण किसान, खूत मुकद्दम जमींदार, मतलब जमींदार इनसे बड़ा हो गया और लास्ट में बलार आएगा। राय और राणा मतलब जो सुल्तान के बाद आते हैं, तो सबसे पहले ऑप्शन थ्री, उसके बाद आपका वन, फिर थ्री, ऑप्शन जो सी है राइट है। पहले आएगा राय राणा, फिर उसके बाद खूत और मुकद्दम, उसके बाद आएगा रेजा रिया और लास्ट में वलार जो कि साधारण किसान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दास प्रथा की स्पष्ट रूप से अवनति किस वर्ष में हुई थी? हुई थी सोलहवीं शताब्दी में। विजयनगर के शासक दिए गए और उनका शासनकाल बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन नहीं आते नेट में, फिर भी इसको हम डिस्कस कर लेते हैं जब सीरीज को शुरू किया है। हरिहर जो द्वितीय था उसने थर्टीन सेवेंटी सेवन से थर्टीन सेवेंटी सेवन से फोर्टीन जीरो फोर तक शासन किया था। देवराय प्रथम ने फोर्टीन जीरो सिक्स से फोर्टीन ट्वेंटी टू और विरूपाक्ष द्वितीय ने 1465 से 85 तक शासन किया था। और वीर नरसिंह ने जो है 1503 से 9 तक शासन किया था, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है 22, निम्नलिखित को कालक्रम में व्यवस्थित करें और सही क्रम का चयन करें। अब्दुल रजाक, अब्दुल रजाक 1442 में किसके शासनकाल में आया था? डी टू, दे, देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया था। वर्नियर शाहजहाँ के टाइम आया था 1656 में, 1656 में। और मार्को पोलो मध्यकालीन यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है, 14वीं शताब्दी में आया था। और थॉमस मुनरो 1615 में जहांगीर के शासनकाल में आया था, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, किस बहमनी शासक ने बहमनी राजधानी को गुलबर्गा से बिदर स्थानांतरित किया था? ये क्या था आपका? अहमद शाह। इसका शासनकाल था 1422 से लेकर 1436, और जो राजधानी ट्रांसलेट की गई थी 1425 में इसने राजधानी को ट्रांसलेट किया था बिदर। नेक्स्ट है 24। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। लाल मस्जिद, लाल मस्जिद जो आपकी पड़ती है ये है जौनपुर में। जौनपुर में लाल मस्जिद है और शर्की शासक ने 15वीं शताब्दी में बनाई थी। बड़ा सोना मस्जिद, बड़ा सोना और छोटा सोना मस्जिद जो है बंगाल के अंदर है, सबसे लास्ट में बनी है। और गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा, गयासुद्दीन तुगलक 1320 से 1325 तक इनका शासनकाल रहा है। और अहमदाबाद की जामा मस्जिद जो है वो बनाई है अहमद शाह ने, अहमदाबाद की स्थापना की थी। ये 1411 और 1412 के आसपास बनी है। तो सबसे पहले आएगा गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है, मध्यकालीन भारतीय संस्कृति पर ईरानी और मध्य एशियाई परंपराओं का गहरा छाप है। बिल्कुल सही बात है। शासक वर्ग ने केवल ईरानी और मध्य एशियाई संस्कृति को संरक्षण दिया, ये भी सही है। ए और आर दोनों सही है, लेकिन ए की व्याख्या सही आर नहीं करता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26। 26 में क्या बोल रहा है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? जो सही सुमेलित नहीं है, चौसा का युद्ध जून 1535, बिल्कुल गलत है पहला ही, क्योंकि 1539 में चौसा का युद्ध हुआ था। शेरशाह सूरी की मृत्यु 45 में हुई थी, ये भी ठीक है। बैरम खां का प्रशस्तिमान प्रतिशासन ये ठीक है, छप्पन से साठ माना जाता है। पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ में सही है। नेक्स्ट आता है, कौन सा एक सिक्का नहीं है? सिक्का नहीं है मुजफ्फरी, मुहर, आना और दुआनी, सारे सिक्के हैं, मुजफ्फरी सिक्का नहीं है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। क्रोनोलॉजी हिस्ट्री में बहुत ही जरूरी है एक क्रमबद्धता। तो दाग की प्रथा जारी करना, दाग का सिस्टम जो है अकबर के शासनकाल में पंद्रह सौ तिहत्तर, पंद्रह सौ तिहत्तर चौहत्तर में किया गया था। और ये जात और सवार पंद्रह सौ पचानवे, बारह सूबों को उसने बांटा था पंद्रह सौ अस्सी में। देशाला प्रथा भी पंद्रह सौ अस्सी में ही स्थापित की गई थी। ऑप्शन जो है आपका राइट आंसर है A, option A, option A. Next है, शाहजहां के शासनकाल के पिछले वर्षों में जब्त प्रथा को दक्षिण में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? मुर्शीद कुली खान ने इसको दक्षिण में स्थापित किया था, ऑप्शन ए। नीचे दिए गए कोट के अनुसार चयन कीजिए। अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में मराठा संघ अपनी शक्ति की पराकाष्ठा पर था और पश्चिम और मध्य में उत्तरी भारत के क्षेत्रों पर उसका राज्य था, सही है। राजपूतों ने मुगलों के विरुद्ध मराठों का समर्थन किया, ये भी सही है, दोनों सही है और इसकी व्याख्या भी ये कर रहा है। नेक्स्ट है थर्टी वन, जस्टिस पार्टी के वैचारिक मतभेदों में सामाजिक आत्मसम्मान इस पर निर्भर था कि समाज में वह अपना संख्यात्मक बहुमत को कायम रखे। बिल्कुल सही बात है। जस्टिस पार्टी के नेता गैर ब्राह्मण आंदोलन के नेतृत्व करना चाहते थे। उपयुक्त कथन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इसमें दोनों ही कथन सही है, लेकिन ये आर ए की व्याख्या नहीं करता है। तो ऑप्शन आपका बी राइट होगा। निम्नलिखित राज्यों को अंग्रेजों ने किस वर्ष तिथि क्रम में हड़पा, मतलब कब उसने अपने साम्राज्य में इसको मिलाया? बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। बंगाल, मैसूर और मराठा, लास्ट में मराठा वो सिख लास्ट में हुआ। नेक्स्ट है, बाल शास्त्री जावेडकर का बम्बई दर्पण। बम्बई दर्पण 1832 के अंदर बम्बई दर्पण। शिशिर कुमार घोष की अमृत बाजार पत्रिका अठारह सौ अड़सठ के अंदर। तिलक ने लिखी मराठी अठारह सौ इक्यासी और दिग्दर्शन 1818 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी। तो इसका राइट आंसर है बी। निम्नलिखित पत्रिकाएँ समाचार पत्रों के उनके संपादक से मतलब सुमेलित कीजिए। इसमें कंफ्यूजन है, क्वेश्चन ही ऐसा पूछा गया है। इंडियन मिरर जो है सुरेंद्र देवेंद्र नाथ टैगोर ने इसको, सुरेंद्र नाथ टैगोर ने इसको स्थापित किया था। इंडियन स्टेटमेंट्स दिग्दर्शन, इसमें दिग्दर्शन मदन मोहन घोष का है। इंडियन स्टेट्स, तो क्वेश्चन ही कंफ्यूजन वाला है, इसमें कुछ अलग ही दिया गया है। नेक्स्ट है थर्टी फाइव निज़ाम सब्सक्रिप्शंस, ये निज़ाम जंग बहादुर शिवपुरा सत्याग्रह मैसूर के अंदर हुआ था। मजलिस ए इत्तेहादी मुस्लिमीन पार्टी बहादुर जंग, बहादुर यार जंग और पुनर्वस बायलार सत्याग्रह ट्रावनकोर राज्य में हुआ था। कहाँ हुआ था? ट्रावनकोर में। थर्टी फाइव ए भारतीय कानून विलियम बेंटिंक 1935, ठीक है। प्रथम गवर्नर जनरल एवरिन, ये भी सही है। नेक्स्ट है द्वितीय गोलमैन कैनिन के ही टाइम पे हुआ था। ब्रिटिश कालीन अंतिम मैकाले अंतिम गवर्नर जनरल, ठीक है, बिल्कुल सही है। One two three four five, बड़े कॉमन क्वेश्चन पूछते थे उस टाइम। सर्वोपरि सत्ता सर्वोच्च है, कथन है कैबिनेट मिशन। कथन किसके आमुख में है? बोलते सर्वोपरि सत्ता सर्वोच्च है। एक औपनिवेशिक इतिहासकार नहीं है, सारे के सारे औपनिवेशिक इतिहासकार हैं। अनिल सील, जुथि Judith Brown, L Basham, B A Smith, ये भी क्वेश्चन कंफ्यूजन है। नेक्स्ट है रायत रक्षणा यात्रा मद्रास प्रेसिडेंसी, मद्रास प्रेसिडेंसी में इच्छापुर से मद्रास तक किसने आयोजित की थी? किसान सभा ने। नेक्स्ट है फोर्टी, इंडिया टुडे सुरेंद्रनाथ बनर्जी गलत है, रजनी पाम दत्त की रचना है। Jawaharlal Nehru discovery of India सही है। Subhash Chandra Bose fight for freedom, Pattabhi Sitaramayya history of Indian National Congress right, first ही गलत है। आर्य समाज के संबंध में नहीं था। दयानंद सरस्वती बिल्कुल सही, हंसराज जी बिल्कुल, पंडित हरदयाल नहीं थे। पंडित हरदयाल आर्य समाज के से संबंधित नहीं है। लाला लाजपत राय भी थे। एक समाज सुधारक नहीं है। नहीं वाले क्वेश्चन अक्सर बच्चे गलत कर जाते हैं। ऑप्शन ए सही है, बराम जी मालवारी, मोहनदास करमचंद गांधी, ईश्वर चंद्र महासागर, आर सी दत्त नहीं थे, इन्होंने इकोनॉमिक हिस्ट्री लिखी है। गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी जब वह जहाज के जरिए इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका जा रहे थे, 1904 की बात है। गांधी ने जब हिंद स्वराज की रचना की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र हैदराबाद कंटीजेंसी को बकाया राशि के न अदा करने पर अंग्रेजों द्वारा अधिकार में कर लिया गया था, जिस पर उन्नीस सौ सैंतालीस तक कब्जा कायम रहा। ये था बरार, बेरार जो था इसको कब्जे में ले लिया गया था। नेक्स्ट है 45, निम्नलिखित में से एक मौखिक सबूत नहीं है। मौखिक सबूत क्या नहीं है? साक्षात्कार बिल्कुल सही है, होता है। घटनाओं का टेप रिकॉर्डर ये भी है। व्यक्तियों का निजी संग्रह, बलपूर्वक तरीके से मौखिक सबूत निकलवाना ये मौखिक सबूत नहीं होता है। नेक्स्ट है, तथ्य पवित्र है पर मत स्वतंत्र है। क्या बोल रहा है कि तथ्य फैक्ट क्या है? सीक्रेट है, पवित्र है, लेकिन मत जो है वो स्वतंत्र है। इस प्रकार के फैसले निम्न में से किस तथ्य को महत्व देते हैं? ये देते हैं तथ्यों पर व्याख्या करना। Option C. नेक्स्ट है 47, निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वितीय कोटि के स्रोत नहीं है? Peasants and peasants and society in medieval south, ये क्या है? सेकेंडरी सोर्स नहीं है। नेक्स्ट है हम्मुराबी नियम, ये बेबीलोनी सभ्यता से है।
2005 के अंदर जो है वर्ल्ड हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आता था। तो हमुराबी जो लॉ है वो किससे है? बेबीलोनिया की सभ्यता से संबंधित है। नेक्स्ट है आपका, रूस में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना किसने की? जॉर्ज फेकानोव ने ये की थी। टर्की में धर्मतांत्रिक राज्य को मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने किस वर्ष समाप्त किया? ये किया गया था 1925 में। थैंक्स फ्रेंड इस वीडियो को देखने के लिए। और कल हम डिस्कस करेंगे दिसंबर का पेपर, दिसंबर 2005 का पेपर, और ये सीरीज़ ऐसे ही चलती रहेंगी। हम डेली का एक क्वेश्चन इसमें सॉल्व करेंगे। जो भी आपके कमेंट्स हो वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख दे, कोई भी क्वेरीज हो, कोई क्वेश्चन।